शिव समा रहे मुझमें और मैं शून्य हो रहा हूँ। जय बोले दोस्तों, भोलेनाथ सबके साथ। तो गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तों।
तो दोस्तों, आज दिनांक 27 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गुरु भाई के जानदार जबरदस्त जिंदाबाद लाजवाब 27 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस के रूप में मनाया गया। तो वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में अपन ने छब्बीस अप्रैल को मनाया दोस्तों। तो विश्व बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा हर साल 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में मनाया गया। और दोस्तों 1970 में बौद्धिक संपदा संगठन की स्थापना करने वाला संगठन लागू किया गया था, इसीलिए हर साल 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में मनाया गया, जिसकी 2022 की थीम क्या थी दोस्तों? Intellectual property and youth innovation for a better youth दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे के रूप में मनाया गया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु राज्य 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के रूप में मनाया गया। तो दोस्तों, तमिलनाडु सरकार ने हर साल राज्य में तमिलनाडु राज्य में 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के रूप में मनाया जाने की घोषणा की। माइनॉरिटीज़ राइट डे के रूप में 18 दिसंबर को मनाएगा तमिलनाडु। तो ग्रामीण क्षेत्रों के अल्पसंख्यक स्टूडेंट्स को बिना किसी बाधा के पढ़ाई करने के लिए थर्ड से फिफ्थ क्लास तक के स्टूडेंट्स को पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे और कक्षा छठवीं से स्टूडेंट्स को हज़ार रुपये की मदद करेगी तमिलनाडु सरकार दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु राज्य 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस माइनॉरिटीज़ राइट्स डे के रूप में मनाया गया। और दोस्तों, अभी तमिलनाडु सरकार ने 14 अप्रैल बाबा साहेब आम्बेडकर की जयंती के उपलक्ष्य में 14 अप्रैल को समानता दिवस भी मनाए जाने की घोषणा की थी दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु राज्य 18 दिसंबर को अब से हर साल में अल्पसंख्यक अधिकार दिवस यानी कि माइनॉरिटीज़ राइट्स डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है दोस्तों। और दोस्तों, अभी अभी अपन अपन ने कौन कौन से नए दिवस मनाए यह भी आपको जानकारी दे देता हूँ। तो 5 अक्टूबर को नेशनल डॉल्फिन डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। 15 मार्च को इस्लामोफोबिया दिवस, 6 दिसंबर को मैत्री दिवस, 27 दिसंबर को महामारी के तैयारी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2022 से ही अपन ने मनाए जाने की घोषणा की थी। और 26 दिसंबर को वीर बाल दिवस और 16 जनवरी को नेशनल स्टार्टअप डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की और 7 अगस्त को नेशनल भाला फेंक दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। तो दोस्तों, हाल ही में तमिलनाडु राज्य ने 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस यानी कि माइनॉरिटीज़ राइट्स डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी दोस्तों तमिलनाडु सरकार ने। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन दूधवानी का उद्घाटन गुजरात में किया गया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भारत के पहले सामुदायिक radio station, community radio station Dudhwani Dudhwani जिसका नाम रखा गया है, इसका उद्घाटन गुजरात में किया गया। तो यह रेडियो स्टेशन पशुपालन को समर्पित है। तो दोस्तों, Banaskantha district cooperative milk producers ने भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम रखा गया है दूधवानी का उद्घाटन गुजरात में किया गया। तो गुजरात राज्य के 1700 गाँवों में पाँच लाख से ज़्यादा डेयरी किसानों को आपस में जोड़ेगा यह दूधवानी रेडियो स्टेशन। और हाल ही में दृष्टिबाधित लोगों के लिए देश का पहला रेडियो चैनल रेडियो अक्ष को नागपुर महाराष्ट्र में लॉन्च किया गया था। तेरह फरवरी को वर्ल्ड रेडियो डे मनाते हैं और 2022 की थीम क्या थी? रेडियो एंड ट्रस्ट दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम रखा गया है दूधवानी, इसका उद्घाटन गुजरात राज्य में किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में किशोर कुमार दास जी को Commonwealth points of light award से सम्मानित किया गया। तो दोस्तों, बांग्लादेश की टीचर चैरिटी, टीचर यानी कि एजुकेशनल चैरिटी विद्यानंदो के फाउंडर किशोर कुमार दास जी को Commonwealth points of light award से सम्मानित किया गया। तो ब्रिटिश हाई कमीशन देता है यह Commonwealth points of light award. Child education में सुधार करने के लिए किशोर कुमार दास जी को Commonwealth points of light award से सम्मानित किया गया था। 2013 में विद्यानंदो की स्थापना की गई थी। विद्यानंदो पाँच प्राइमरी स्कूल चलाता है और कमज़ोर लोगों के लिए मुफ्त शिक्षा भी देता है दोस्तों विद्यानंदो, जो कि एक बांग्लादेश की एजुकेशनल चैरिटी है दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में किशोर कुमार दास जी को Commonwealth points of light award से सम्मानित किया गया। हाल ही में नरेंद्र मोदी जी को पहला लता मंगेशकर अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। सत्यपाल मलिक जी जो कि मेघालय के गवर्नर है, इनको अभी संत नामदेव नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया। इकतीसवां सरस्वती सम्मान 2021 रामदरश मिश्रा जी को दिया जाएगा। तो दोस्तों, हाल ही में किशोर कुमार दास जी को Commonwealth points of light award से सम्मानित किया जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन फिलीपींस देश में किया गया है। तो दोस्तों, हमारे कॉन्टिनेंट महादे महाद्वीप की सबसे बड़ी badminton championship badminton Asian championship दोस्तों 2022 का आयोजन फिलीपींस देश में किया गया। 26 अप्रैल 2022 से फिलीपींस की कैपिटल मनीला में एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया जाएगा और पीवी सिंधु और लक्ष्य सेन भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे इन एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 दोस्तों। तो दोस्तों, चालीसवां संस्करण है, चालीसवां एडिशन है दोस्तों एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप का दोस्तों। तो दोस्तों, हाल ही में एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन फिलीपींस देश करेगा दोस्तों। 26 अप्रैल 2022 से मनीला फिलीपींस में एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन किया जाएगा। और दोस्तों 2022 के कॉमनवेल्थ गेम्स बर्मिंघम यूके में होंगे और 2026 के कॉमनवेल्थ गेम विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में होंगे। तो दोस्तों, हाल ही में एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 तो दोस्तों, हाल ही में एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप का चालीसवां संस्करण का आयोजन फिलीपींस की राजधानी मनीला में किया जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों, हाल ही में एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स का खिताब मैक्स वर्स्टैपन जी ने जीता। रेड बुल के ड्राइवर मैक्स वर्स्टैपन जी ने एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स का खिताब अपने नाम किया है दोस्तों। तो नीदरलैंड के रहिवासी मैक्स वर्स्टैपन, रेडबुल के ड्राइवर मैक्स वर्स्टैपन जी ने एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स का खिताब अपने नाम किया। और दोस्तों हाल ही में साल की पहली ग्रैंड प्रिक्स यानी कि Bahrain grand prix Charles Leclerc ji ने जीती थी, जो कि फरारी के ड्राइवर है, मोनाको के ड्राइवर। और दोस्तों सऊदी अरेबिया ग्रैंड प्रिक्स का खिताब मैक्स वर्स्टैपन जी ने जीता, ऑस्ट्रेलियन ग्रैंड प्रिक्स का खिताब चार्ल्स लेक्लर्क जी ने जीता। और हाल ही में हुई एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स का खिताब मैक्स वर्स्टैपन रेडबुल के ड्राइवर नीदरलैंड के रहिवासी ने जीता। दोस्तों नेक्स्ट पे हैं। तो दोस्तों हाल ही में the Sikh history of East India नामक पुस्तक को अविनाश मोहपात्रा जी ने जीता, लिखा है दोस्तों। तो दोस्तों ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने इस बुक को लॉन्च किया, जिसका नाम रखा गया है the Sikh history of East India दोस्तों। और दोस्तों इन्होंने यानी कि ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने हाल ही में दुइया दुइया दो दो पुस्तक को लॉन्च किया। एक तो ये हो गया the Sikh history of East India जो कि अविनाश मोहपात्रा ने लिखा, और दूसरी the magic of Mangala Jodi नामक पुस्तक को भी ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने लॉन्च किया गया था। The magic of Mangala Jodi नामक पुस्तक को अविनाश खेमका जी ने लिखा है दोस्तों। तो दोस्तों हाल ही में the Sikh history of East India नामक पुस्तक को अविनाश मोहपात्रा जी ने लिखा है, जिसको लॉन्च किया गया है ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी द्वारा। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो हाल ही में अप्रैल 2022 में इलॉन मस्क ने ट्विटर को खरीद लिया। तो दोस्तों सर्वप्रथम इलॉन जी ने 9.2 परसेंट शेयर्स खरीदे थे ट्विटर में, फिर ट्विटर को खरीदने की ही कोशिश कर ली थी दोस्तों। और दोस्तों अभी इन दी एंड चोली फोर्टी फोर बिलियन डॉलर्स में इलॉन मस्क ने ट्विटर को खरीद लिया। तो दोस्तों हाल ही में अप्रैल 2022 में इलॉन मस्क ने ट्विटर को खरीद लिया दोस्तों। तो दोस्तों बात अभी ट्विटर की है। ट्विटर की स्थापना हुई थी 2006 में, जिसके फाउंडर है जैक डोर्सी, जिसके करंटली सीईओ है पराग अग्रवाल। तो दोस्तों हाल ही में अप्रैल 2022 में एलॉन मस्क ने ट्विटर को खरीद लिया है दोस्तों चौवालीस बिलियन डॉलर में। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में एंड्रू रुबलेव जी ने सर्बिया ओपन का खिताब अपने नाम किया। तो रशिया के टेनिस प्लेयर एंड्रू रुबलेव जी ने सर्बिया ओपन का खिताब अपने नाम किया। तो world number one tennis player Novak जोकोविक को हराकर एंड्रू रुबलेव जी ने सर्बिया ओपन का खिताब अपने नाम किया। हाल ही में मयामी ओपन 2022 का खिताब कार्लोस अल्काराज जी ने जीता इन मेंस कैटेगरी और ईगा स्विटेक जी ने इन वुमेन्स कैटेगरी जीता दोस्तों। और ईगा स्विटेक जो कि पोलैंड की खिलाड़ी है, वर्ल्ड नंबर वन प्लेयर बनी थी दोस्तों हाल ही में, और वर्ल्ड नंबर वन प्लेयर बनने वाली पहली पोलैंड की प्लेयर भी बन गई। तो दोस्तों हाल ही में एंड्रू रुबलेव जो कि रशिया के टेनिस प्लेयर है, उन्होंने सर्बिया ओपन 2022 का खिताब अपने नाम किया दोस्तों। नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में यूक्रेन देश के राष्ट्रपति को जॉन एफ कैनेडी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो John F Kennedy library foundation ने 2022 में पाँच लोगों को John F Kennedy profile encourage award 2022 से सम्मानित किया गया। तो दोस्तों यूक्रेन देश के राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जी को जॉन एफ़ कैनेडी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो यूक्रेनी लोगों के संरक्षण के लिए यूक्रेन देश के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की जी को जॉन एफ़ कैनेडी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। तो दोस्तों हाल ही में 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस के रूप में मनाया गया। तो इंटरनेशनल डेलीगेट्स डे के रूप में 25 अप्रैल को मनाया गया दोस्तों। तो एक्चुअली 25 अप्रैल 1945 को सैन फ्रांसिस्को सैन फ्रांसिस्को में पहली बार 50 देशों के प्रतिनिधि एक साथ में आए थे, इसीलिए हर साल 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस मनाया जाता है। तो यूनाइटेड नेशन में सदस्य राष्ट्रों, सदस्य देशों के प्रतिनिधि और उनके कार्यों को उजागर करने के लिए हर साल 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस यानी कि इंटरनेशनल डेलीगेट्स डे के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट पे चलते हैं। हाल ही में पेरिस बुक ऑफ फेस्टिवल 2022 में भारत देश को गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में नामित किया गया। तो दोस्तों हाल ही में Paris book of book festival 2022 का आयोजन किया गया। 21 से 24 अप्रैल 2022 के बीच में आयोजित पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में भारत देश को गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में नामित किया गया। और दोस्तों हाल ही में अपन ने पढ़ा था ग्वाडलाजारा, जो कि एक मैक्सिको का शहर है, उसको वर्ल्ड बुक कैपिटल सिटी का अवार्ड भी चुना गया था दोस्तों 2022 के लिए। तो दोस्तों हाल ही में पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में भारत देश को गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में नियुक्त किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों यह थे 27 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स दोस्तों। और दोस्तों आज अपन क्या पढ़े उसकी एक बार रिवीजन कर लेते हैं। हाल ही में 26 अप्रैल को विश्व बौद्धिक संपदा दिवस यानी कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी दिवस के रूप में मनाया गया। और हाल ही में तमिलनाडु राज्य ने 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस यानी कि माइनॉरिटीज़ राइट्स डे के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है तमिलनाडु सरकार ने। हाल ही में भारत के पहले सामुदायिक रेडियो स्टेशन जिसका नाम रखा गया है दूधवानी, इसका उद्घाटन गुजरात में किया गया। हाल ही में किशोर कुमार दास जी को Commonwealth point of light award से सम्मानित किया गया। हाल ही में एशियन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022 का आयोजन फिलीपींस की राजधानी फिलीपींस की राजधानी मनीला देश मनीला में किया गया। हाल ही में एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स का खिताब मैक्स वर्स्टैपन जी ने जीता, जो कि रेडबुल के ड्राइवर है। हाल ही में the Sikh history of East India नामक पुस्तक को अविनाश मोहपात्रा जी ने लिखा। हाल ही में अप्रैल 2022 में एलॉन मस्क ने ट्विटर को खरीद लिया। हाल ही में एंड्रू रुबलेव, जो कि रशिया के टेनिस प्लेयर है, इन्होंने सर्बिया ओपन का खिताब अपने नाम किया। हाल ही में यूक्रेन देश के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की जी को जॉन एफ कैनेडी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। हाल ही में 25 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि दिवस इंटरनेशनल डेलीगेट्स डे के रूप में मनाया गया। हाल ही में पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में भारत देश को गेस्ट ऑफ ऑनर के रूप में नामित किया गया। तो दोस्तों यह थे 27 अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स। आशा करता हूँ आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए होंगे तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। और दोस्तों ऐसे ही day to day current affair classes, उनकी रिवीजन क्लासेस और जनरल नॉलेज क्लासेस पाने के लिए गुरु भाई के 440 वोल्ट करंट अफेयर इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और one liner current affairs PDF पाने के लिए हमारे TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कीजिए दोस्तों। Link is in the description box below. This is Guru Bhai signing off. जय शंकर महाराज दोस्तों, जय बोले।